इस वीडियो में देखेंगे जानेंगे MCB box के अंदर inverter का connection कैसे करते हैं MCB box में inverter का connection करने से क्या फायदे हैं क्या नुकसान है और ये किस तरह से काम करता है इस वीडियो में हम आपको इस MCB box का total connection wiring करके दिखलाएंगे full complete किस तरह से body earth का connection करते हैं neutral का face का input का output का main line का इस तरह से ये काम करता है अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लाज तक गौर से देखें सुनें समझें उसके बाद आपके मन में किसी भी तरह का doubt है सवाल है सुझाओ है तो नीचे comment box में जरू लिखें तो जैसे कि ये है हमारा mcb box और इस mcb box का पूरा हम connection करके दिख लाएंगे उसके बाद inverter का भी connection करके दिख लाएंगे जो ये wire है ये है हमारा branch wire जिसे load करते हैं जो हमारा room से आया हुआ है जो इसमें green color का wire दिख रहा है 0.75 mm का है जो body earth का है और इसमें जो blue color का wire दिख रहा है 1 mm का है जो inverter का है उसके बाद इसमें आपको black color का wire दिख रहा है इसमें दो तरह का wire है एक है 1.5 mm का एक है 2.5 mm का ये neutral का वायर है जो हमारा room, kitchen और bathroom से आ रहा है और जो yellow color का है इसमें भी 1.5 mm और 2.5 mm का वायर है जो phase का वायर है और नीचे से हमारा main line का वायर है जैसे green हमारा body earth है और इसमें red जो है ये हमारा inverter का है जो नीचे floor में है ये second floor पे काम हो रहा है और black आपका neutral है और yellow face है जो 6 mm का neutral face वायर है तो यहाँ पे सबसे पहले हम MCB लगाएंगे MCB जो है हम B10 का लिए है 1.5 mm का जो वायर है उस circuit के लिए और B16 का जो MCB लिए है वो लिए है 2.5 mm का जो वायर है उस circuit के लिए load के हिसाब से वायर भी लगाया जाता है load के हिसाब से MCB भी लगाया जाता है तो यहाँ पे सभी MCB को हम लगा देते हैं और इसे MCB बॉक्स का टोटल कनेक्शन करेंगे साथ में हम आपको इसके अंदर कुछ MCB का इन्वेटर से कनेक्शन करके दिख लाएंगे तो चलिए हम फटा-फट सबसे पहले यहाँ पे MCB लगाएते हैं यहाँ पे हमें एक DPMCB लगाना है डबल पुल का ताकि दोनों पॉइंट हमारा कट सके क्योंकि इस सेकेंड फ़लॉर है में बोट जो चेंजर हो गरा है वो हमारा नीचे वाला फ़लॉर पे है और इन्वेटर का भी लाइन हमारा नीचे से ही आ रहा है और यहाँ पे कुछ MCB जैसे हम कम लगा रहे हैं और MCB थोड़ा सा बड़ा है तो यहाँ पे बीच में कर देंगे cb को और उसके बाद जो वायर हमारा है एक साइड इसते से वायर को हम निकाल लेते हैं जैसे इसते से वायर को कर लेंगे सैड मे और यहाँ पे हम टेप का का connection कैसे करते हैं अगर उस टाइप की वीडियो देखना चाहते हैं तो उपर आपको आई link और वीडियो का description में link मिल जाएगा और भी तरह के वीडियो आप देख सकते हैं यहां पर हम क्या करेंगे सबसे पहले इस तरह से inverter का वायर निकालेंगे और इसको एक बराबर cutting करेंगे इस wire को छिलेंगे इस तरह से और छिलने के बाद जो main हमारा red color का जो निचे से आरा inverter का वायर इसको भी छिलेंगे और इसके साथ इसको जोड़ देंगे inverter का जो में line का वायर है उसको रम कटिंग नहीं किया है तोड़ा बड़ा रहेगा तो यहां पर लूप रहेगा तो ज्यादा बैता रहेगा जैसे यह बड़ा है तो हम क्या करेंगे इस तरह से मोड़ेंगे और इसको हम साइड में डाल देंगे जैसे इस तरह से हम इसके अंदर डाल दिये और यहां पर इंवर्टर वायर को छोड़ देंगे उसके बा यानि जहां पे Connector Point है अर्थ का वहां पे कस देता है लेकिन वाइर चोटा है तो हम जोड भी सकते हैं तो यहां पे जोडने के बाद इस्ते से वायर को लेंगे और हमारा जो에 bio अर्थ का पॉइंट है वहार से इसेंटर में है और बिल्कुल उपर है और वहां तक measurement करके wire को इसते से छिल लेंगे और छिलने के बद क्या करेंगे दो wire को एक साथ इसते से तीन wire को एक साथ जोड़ देते हैं ताकि थोड़ा मोटा रहेगा तो screw कसेंगे तो lose नहीं होगा प्रोपर तरह से tight होगा इसमें lug भी लगाया जाता है बहुत सारा वीडियो में हम दिखलाए हुए हैं कि lug किस्ते से लगाते हैं जहां पे आपको lug मिल जाता है वहां पे लगा दीजिए नहीं मिलने पे wire को प्रोपर तरह से to state hard करके कसना होता है lose नहीं रहे इसलिए तो यहां पे यह हम बढ़ियात का connection कर दिए उसके बाद हम neutral का total wire निकालेंगे और यहां पे 1.5 और 2.5 दोनों है स्रिफ मिल लाइन का neutral wire छोड़ देंगे बाकि जितना load का है सभी wire को लेंगे जो room से, bathroom से, kitchen से आ रहा है और इस ते से wire को लेके जाएंगे और जो neutral का connector point है वो हमारा थोड़ा जादा नीचे है जैसे यहां पे हम इसको खोल लेते हैं इसको थोड़ा सा MCB से थोड़ा सा उपर कर देंगे तो बहतर होगा, सही होगा क्योंकि कुछ company का जो रहता है वो सही तरह से fitting नहीं रहता है तो इस ते से खोल करके और थोड़ा सा टेड़ा करके इस ते से उपर कर दिजेगा और प्रोपर ते से कस दिजेगा यानि gap बना दिजेगा MCB से आपका neutral का जो link है gap बनाने के बाद यहां पे सभी neutral wire को लेंगे और इसमें से serial भाई आपको डालना है जैसे हम 1.5 का सबसे पहले डालेंगे और MCB भी जो है हम सबसे पहले क्या किया है 10 का लगा है 1.5 के लिए और बाद में हम 2.5 के लिए लगा है और यहां पे ये भी कोशिस किजिएगा कि जैसे serial by room हो जैसे first room हो, second room हो third room हो, उसके बाद कीचन हो bathroom हो, जो एक line से आपका आता है, तो serial by अगर आप लगाते हैं, तो ज़्यादा बेहतर होगा wire में आप cut करके, marking करके अपना रख सकते हैं, कि ये room का है ये दूसरे room का है ये bathroom का है, ये kitchen का है बहुत सारा वीडियो में हम बतलाय हुए है तो उसी तरह से हमारा यहाँ पे सब marking है, और उसी साब से हम connection कर रहे है, serial by सभी neutral wire जितना है सबको हम यहाँ पे सबसे पहले फटा पट करस लेता है, थोड़ा सा भी lose नहीं होना चाहिए, फुल टाइट होना चाहिए और यहाँ पे जितना हमारा load का wire है neutral link में हम कस दिये हैं अब यहाँ पे एक wire और लेंगे जो हमारा 6 mm का होगा यानि 6 mm का black लरका और इसको क्या करेंगे, छीलेंगे अच्छी तरह से दोनों side और छील करके इसको two state करेंगे एक side हमें MCB में कसना है, उसके इसाब से छीलेंगे, एक side हमको neutral link connection करेंगे, वो DPMCB के output में करेंगे, जैसे यह हमारा side DPMCB है और neutral का line देंगे तो यहाँ पे इसके अंदर इसते से डा देंगे और उसके बाद इसको proper तरह से tight करेंगे, फूल tight करेंगे, थोड़ा सा बिलूज नहीं करेंगे, यह हो गया हमारा neutral, अब yellow वाला total हमारा face है, अब इस wire को लेंगे और इसको भी serial by room by room डालिएगा, कि एक room है, दूसरा room है, kitchen bathroom है, तो और यहाँ read तक, जो यह measurement करा है इतना लंबा आपको cutting करना है इससे क्या होता है, थोड़ा बेहतर तरह से wire छोटा नहीं होता है, और थोड़ा look सही लगता है, उसलिए इतना लंबा cutting करके wire को proper तरह से chill करके, और उसके बाद इसके अंदर डालेंगे, और इसको कस देंगे यहाँ पे भी लग लगाया जाता है neutral आपका wire है, या face का wire है, यहाँ पे भी लग लगता है अगर आपके पास लग का अबलेबल है या party ला देता है market में अबलेबल है, तो लग लगाईएगा तो ज़्यादा बहतर होगा, लेकिन हमारे यहाँ इस time पे नहीं मिल पाया जो party को लिखवाया थे, वो नहीं ला पाये तो यहाँ पे हम wire को अच्छी तरह से twisted करके यहाँ पे connection कर रहे हैं तो यहाँ पे फटा फट जितना हमारा face का wire था, यहाँ पे लगा दिये है serial by serial, पहले 1.5 और लाश्ट में अपका 2.5 वायर है, solar का MCB है 2.5 में, उसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे जो mill line का face और neutral है इस wire को च्छीलेंगे और च्छीलने के बाद इसको भी proper तरह से मोड़ करके twisted कर देंगे और उसके बाद जो DPMCB है हम input वाला point में जैसे face का connection कर दिया उसी तरह से neutral का हम यहाँ पे connection कर देंगे proper तरह से tight कर देंगे यह हो गया हमारा अब चलिए हम आपको बतलाते हैं यहाँ पे inverter का wire का connection जैसे यह हमारा 1mm का wire हम लिए है inverter के हिसाब से आपको wire का size लेना होता है जैसे इस wire को अगर इस MCB में लगाएंगे तो जितना point है वो सब MCB से आपका inverter से हो जाएगा चाए power plug हो या bulb का point हो या night bulb हो कोई भी हो दूसरा में लगाएंगे तो दूसरा में होगा तीसरा में हो लगाएंगे तो तीसरा में हो जाएगा अगर चाहते हैं सभी में डालने के लिए तो हम क्या करेंगे जो main line का face wire डाले है उसको निकाल करके अगर यहां पर लगा देते हैं इसको तो जितना यहां पर MCB से circuit है वो सब में आपका inverter से connection हो जाएगा लेकिन हमें यहां पर कुछ ही MCB में यानि हमें दो MCB में inverter का connection करना है दो room में जिसमें हर चीज आपका inverter से हो जाएगा तो यहां पर एक wire को हम जोल लेंगे अच्छी तरह से tape लगा देंगे और इस wire को कहीं एक जगा डाल देंगे जैसे नीचे से जो pipe पर है उसके अंदर हम डाल देते हैं इस तरह से और इस wire को measurement करेंगे उस MCB तक जिस MCB से जिस room में आपको line देना है जैसे कि हमको last वाले में देना है तो वहां तक हम measurement कर लिए और फिर हम यहां पर एक wire को जोल लिए है look बना है क्योंकि हमें दूसरे भी MCB में देना है तो इसलिए हम look बना लिए हैं और इस MCB में कस देते हैं यह जो room है उसमें हमारा जा रहा है inverter का line उसके बाद इस wire को थोड़ा सा इस्ते से मोड़ेंगे और दो MCB को छोड़ करके जो चौथा वाला MCB है उसके अंदर इसका connection कर देंगे क्योंकि हमें चौथे वाले room में भी total inverter से connection करना है तो यहां पर इसके अंदर डालेंगे और इस तरह से connection कर देंगे अब यह जो दो room है इसके अंदर inverter का total connection हो गया यानि power plug भी night bulb भी आपका socket भी और जो tube light है फैने total हो गया इस तरह से आप जितना भी MCB box में inverter का connection करना चाहते हैं जिस भी room में कर सकते हैं लेकिन हमें यहां पर दो ही room में करना था तो दो room में किये हैं अब ज़्यादा भी कर सकते हैं उसके बाद यहां पर हम एक yellow color का wire लिए हैं और इस wire को छील करके twisted बना लिए हैं और इसका connection हम कर रहा है यहां पर जो dpm से भी है वहां पर जो face का point खाली है वहां पर output में और इस wire को लिएक आएंगे नीचे यहां पर इस wire को छीलेंगे उसके बाद यहां पर कुछ wire का हम पॉकड़ा लेंगे जो looping बनाये हम वह हैं इस तरह से अब यहां पर इसको क्या करेंगे एक साथ इस तरह से लेंगे और इस से two state करेंगे यानि आपस में जोडेंगे और उसके बाद MCB में लगाएंगे बीच में लगाएंगे तो ज्यादा बेतर होगा जैसे कि हम बीच में लगा रहे हैं और यहां पे इसके अंदर डालेंगे और इसका connection कर देंगे अब यह looping के लिए लिए हुए हैं उस MCB में इसका connection करेंगे जिसमें हम inverter का connection नहीं किये हुए हैं या आपको नहीं करना है इस जगह पे face link का भी पर्योग किया जाता है लगाया जाता है लेकिन यहां पे face link नहीं लग सकता है क्योंकि alternate है बीच में आपका inverter का wire है तो इस जगह पे आपका wire जो looping है वही बहतर होगा और इस देसे face के लिए आप looping कर सकते हैं और यहां पे total हम final connection कर लिए हुए हैं जिसमें inverter का connection हमको करना है inverter का connection कर दिये हैं जिसमें हमको face यानि main line का connection करना है उसमें main line का connection हम कर दिये हुए हैं अब चलिए क्या करते हैं इसके अंदर हम power supply देते हैं यानि line देते हैं उसके बाद हम आपको check करके दिखलाते हैं अब जैसे कि इसके अंदर हम line दे दिये हुए हैं सबसे पहले हम क्या करेंगे DP MCB जो है इसको on करेंगे उसके बाद एक एक करके सभी MCB को on करेंगे और यहां पे कोई MCB हमारा trip नहीं किया यानि total हमारा wiring सही है जैसे इस board में स्रीफ हम inverter का connection किये हैं इस main line जो है वो आपका main line ही है तो स्रीफ एक bulb का connection किया है तो यहां पे सभी switch को on करेंगे तो एक bulb हमारा जलेगा क्योंकि board का indicator नहीं जल रहा है जैसे यहां पे आप देखेंगे तो हमारा inverter का bulb जल रहा है क्योंकि अभी main line नहीं है हमारा स्रीफ inverter on है जैसे यह दूसरा room आप देखेंगे तो यहां पे indicator जल रहा है इस board में total connection हम किये हुए है उस MCB में जो inverter का वायर हम connection किये हुए थे तो इसमें bulb जल रहा है night bulb जल रहा है और इसमें power plug जो होता है उसके अंदर भी line आएगा जैसे यह power plug है और इसमें भी indicator है जैसे इसमें mini MCB है तो अभी यह नीचे है तो इसको चलिए on करते हैं इसको जब on करेंगे तो इंडिकेटर जलेगा जैसे देखें इंडिकेटर जल रहा है तो power plug में भी आएगा अगर आप MCB box में connection करते हैं तो नहीं तो आप इंवेटर का वायर डालिए और जितना point का आपको जरुरत है उतना point का ही connection किजे बहुत सारी वीडियो हमने बनाया हुआ है इंवेटर वायर रिग कैनेक्शन कैसे करते हैं अगर उन पर का वायर है और इसे बंद कर देते हैं अब चलिए क्या करते हैं जो MCB box का 裂पर का cover है door है इसे बंद कर देते हैं इस तरह से और चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना है अगर आपको वीडियो अच्छे लेगी तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए आपके मन में किसी भी तरह का डाउट है सवाल है सुझाव है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में जरू लिखिए